क्या आप भी तैयारी कर रहे हो nhpc je की 2023? अगर हाँ तो ये वीडियो आपके लिए guys. So welcome to the engineers Adda247। मेरा नाम है अभिषेक कौशिक। आपको पता है कि लास्ट वन मंथ्स की अगर हम बात करें तो एक महीने के अंदर अंदर इतने सारे फॉर्म्स आपके पास आ चुके हैं, है ना। चाहे हम आरबीआई JE की बात कर रहे हैं, डीडीए JE की बात कर लें, डीएफसीसीएल की बात कर रहे हैं, अब दोबारा से एनएचपीसी आ गया है, है ना। तो अब आपके मन में आ रहा होगा कि सर इतने सारे फॉर्म्स आ गए हैं तो कैसे टैकल करें, है ना। तो बट आज का जो एजेंडा रहेगा हमारा वो रहेगा एनएचपीसी के लिए, सो that आपको ये पता चल जाए कि इसकी तैयारी कैसे की जाती है, है ना। सबसे इंपॉर्टेंट यही क्वेश्चन आपके मन में आता है जब भी कोई फॉर्म स्टार्ट होता है तो आप फॉर्म तो भर देते हो because उसमें कुछ जा नहीं रहा होता आपका, आपके पेरेंट्स का बस पैसा जा रहा होता है, लेकिन उसमें आपका इन्वेस्टमेंट जा रहा है तो आपको तैयारी करनी पड़ेगी सो that आपको रिटर्न मिल सके उस पर जॉब में, है ना। तो इंपॉर्टेंट तो ये है कि भाई तैयारी कैसे करें, स्टार्टिंग कैसे करें, पहले तो वो पता चल जाए क्योंकि वो बहुत ज़रूरी है। अब आपको थोड़ा सा मैनेज भी करना होगा क्योंकि बहुत सारे फॉर्म्स आपके पास हैं, है ना। वो मैनेजमेंट आपको खुद करना होगा, मैं तरीके बता दूंगा कैसे कैसे करने हैं, लेकिन मैनेजमेंट खुद से आपको करना होगा। आज का जो टॉपिक हमारा वो रहेगा आपका nhpc je के लिए। आपको पता है कि national hydro electric power corporation, है ना, ये एक मिनी रत्ना है, ठीक है। तो एनएचपीसी की तरफ से आपका JE के लिए पोस्ट आई है, और लेकिन जो JE के लिए पोस्ट आई है उसमें अगर आप बात करें तो नॉन टेक्निकल टेक्निकल दोनों आ रहे हैं। आपको पता है नॉन टेक्निकल पीछे कभी नहीं रह रहा, हर एक एग्जाम में दिखाई दे रहा है, तो इससे बच नहीं सकते और इसको इग्नोर भी नहीं किया जा सकता, है ना। मैं एक लाइन बोलता हूँ कि नॉन टेक नहीं तो सिलेक्शन नहीं, वो वाली बात सच हो रही है बिकॉज हर एक एग्जाम में आपको नॉन टेक दिख रहा है। डीएफसीसीएल में तो पूरा का पूरा नॉन टेक ही है प्रीलिम्स में, है ना, सीबीटी वन में। तो अगर आपको अच्छा करना है तो नॉन टेक को तो स्पेशली अच्छा करना पड़ेगा किसी भी एग्जाम को अगर आप कैटर कर रहे हो, चाहे वो एसएससी JE हो, आरआरबी JE हो, एनएचपीसीएल हो, एनएचपीसी हो, या फिर डी, डीएफसीसीआईएल हो, आरबीआई JE हो, बीआर JE हो, जे, JSSC JE हो, है ना। किसी भी एग्जाम को कैटर कर रहे हो तो अच्छा करना पड़ेगा। थोड़ी सी इसकी बात कर लेते हैं कि इसमें आ क्या क्या रहा है। पहली बात तो निगेटिव मार्किंग है ही ऑब्वियसली सारे एग्जाम्स में होती है, आपको भी पता है, लेकिन इसमें निगेटिव मार्किंग जैसे बैंक्स में आपको देखने को मिलती है वन बाई फोर्थ की, वही है। यूपीएससी के जितने एग्जाम्स होते हैं यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के, उसमें वन बाई थ्री की निगेटिव मार्किंग मिलती है, लेकिन यहाँ पे आपको मिल रही है point two five, that's mine. अगर आप चार क्वेश्चन गलत करते हो तो एक सही मार्क्स आपका कट कर लिया जाएगा, ठीक है। नो मार्क्स भी ड्यूटी, ये तो आपको पता ही है, ठीक है। अब देखो सब्जेक्ट क्या क्या आ रहे हैं JE, सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल्स के लिए। एक तो नंबर ऑफ क्वेश्चन है आपके पास दो सौ, दो सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, लेकिन वो दो सौ जो है डिस्ट्रीब्यूटेड है। कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड है? एक सौ चालीस एमसीक्यूज आएंगे कंसर्न डिसिप्लिन से। कंसर्न डिसिप्लिन मतलब आपका टैक वाला पोर्शन, ठीक है। अब जो बचे साठ क्वेश्चन वो इन्होंने डिस्ट्रीब्यूट कर दिए हैं तीस तीस में। तीस आपका आ जाएगा जनरल अवेयरनेस के और तीस आपके आ जाएंगे आपके जनरल, अ, रीजनिंग के, इंटेलिजेंस रीजनिंग वाले पोर्शन, है ना। तो अगर आपको अच्छा करना है तो आपको ये पता होगा कि भाई नॉन टैक्स ही सात नंबर आराम से स्कोर हो सकते हैं, बट इसको मैं इग्नोर नहीं करके जा सकता, क्योंकि अगर आप सिर्फ 140 पे फोकस कर रहे हो तो दैट्स वाई 140 पे फोकस करोगे, ये तो नहीं कि 140 के 140 निकाल दोगे आप, है ना। यानी कि आपको कुछ तो कंपनसेट करना होगा। अगर टेक थोड़ा अच्छा आ जाता है तो इसको कंपनसेट करने के लिए आपके पास ये दो ऑप्शन है कि हाँ 30 नंबर यहाँ जनरल अवेयरनेस के और 30 नंबर यहाँ रीजनिंग के, है ना। ये आप अच्छा कर सकते हो। अभी आपको तैयारी कैसे करनी है वो बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अभी देखो सारे जितने भी लोग आपको, चाहे वो सिविल के हो, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, जितने भी हो, बहुत सारे फॉर्म्स एक साथ लाइंड अप हैं, है ना। सभी फॉर्म आप भरोगे भी, ये भी मेरे को पक्का पता है। अगर सारे फॉर्म आप भर रहे हो और किसी को भी इग्नोर नहीं कर सकते कि भाई ये फॉर्म छोड़ देते हैं, क्योंकि आपको पता है अगर आपने तैयारी की है, एक सरकमफ्रेंस है आपकी तैयारी की, तो उस सरकमफ्रेंस में जो भी पेपर आ रहे हैं वो आपको भरने ही होंगे, और भरने होंगे तो आपको अटेम्प्ट करोगे और उसमें से निकल भी जाएंगे मैक्सिमम, मैं बता रहा हूँ, अगर आपकी तैयारी अच्छी है तो, है ना। स्ट्रीमलाइन है तैयारी तभी हो पाएगा ऐसा, अगर बिखर रहे हो तब नहीं हो पाएगा, है ना। आप एक, एक जगह से पढ़ते हो यूट्यूब से, फिर यहाँ से पढ़ रहे हो, फिर यहाँ से पढ़ रहे हो, तो वो स्कैटर्ड हो जाएगा पूरा का पूरा, है ना। वो मतलब स्ट्रीमलाइन नहीं है, एक, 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 एक डायरेक्शन को देख के नहीं जा रहे आप, मतलब समझ रहे हैं बात। तो अगर डायरेक्शन वाइज आप जाओगे और आपको पता है कि हाँ ये एग्जाम से और ये वैसे ही एग्जाम है जो अभी मैं तैयारी कर रहा हूँ, तो मैं भरूँ क्यों ना। तो आपको पहली तो बात फॉर्म फिल करना है। दूसरी बात ये है, अब 140 क्वेश्चन आपको पता है कंसर्न डिसिप्लिन से एमसीक्यू फॉर्मेट में आने वाले, तो अगर आप टेक की तैयारी कर रहे हो, चाहे आपने एसएससी की तैयारी की है, आरबीआई की की है, या किसी भी एग्जाम की की है AE JE वाले में से, तो ऑटोमेटिकली आपका टेक पोर्शन अच्छा होगा। नहीं है तो वो पढ़ ही रहे होंगे आप, है ना, वो अच्छा कर ही रहे होंगे। अब नॉन टेक क्या है, ये अलग से आएगा कुछ नहीं, वही तो आ रहा है जो सभी एग्जाम्स में पूछा जा रहा है। भाई आपसे जनरल अवेयरनेस पूछी जा रही है, आपसे रीजनिंग पूछी जा रही है, वही आ रहा है सेम टू सेम। तो अब ये दो जो पोर्शन है आपके नॉन टेक वाले, अगर आप एसएससी JE की तैयारी कर रहे हो या बाकी किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, वहां आप जनरल अवेयरनेस पढ़ रहे हो, स्टैटिक डायनेमिक पोर्शन सारा पढ़ रहे हो आप, है ना, हिस्ट्री ज्योग्राफी और आपका पॉलिटी, आपका इकोनॉमिक्स या फिर एनवायरनमेंट, वो सब पढ़ते हो आप, करंट अफेयर्स भी पढ़ते हो साथ में, है ना, डायनेमिक पोर्शन वो तो आप पढ़ ही रहे हो। साथ में रीजनिंग में भाई आपका वर्बल, नॉन वर्बल और आपका एलआर वाला पोर्शन, वहाँ से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो वो भी आप पढ़ रहे हो। तो फिर मैं इस फॉर्म को अप्लाई क्यों ना करूँ, करूँगा मैं तो, है ना। पहली बात तो ये। दूसरी बात आपकी ये कि हाँ अगर आपने फॉर्म अप्लाई कर दिया, अब इसकी तैयारी कैसे करनी है। देखो दोनों को अपने को साथ लेके चलना पड़ेगा, टेक प्लस नॉन टेक को, है ना। टेक का वेटेज थोड़ा सा ज़्यादा है क्योंकि 140 क्वेश्चन है, लेकिन 60 नंबर इसके भी कम नहीं है, ठीक है। अभी 60 नंबर में से ना आप मैक्सिमम ले सकते हो, मैं बताता हूँ क्यों। रीजनिंग में तो ऐसा कि अगर आपने कॉन्सेप्ट पढ़ लिया तो 30 में से 30 ठोक दोगे आप, है ना, वो तो फुल करके आओगे, फाड़ के आओगे वो पेपर तो रीजनिंग वाला। अब बचता है जनरल अवेयरनेस। जनरल अवेयरनेस में कुछ स्पेसिफिक टॉपिक होते हैं जहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, है ना। अगर मैं बात करूं जैसे पॉलिटी से आर्टिकल से क्वेश्चन आते ही आते हैं, कोई भी एग्जाम उठा के देखो आर्टिकल से क्वेश्चन आया है, तो क्यों ना मैं आर्टिकल पे फोकस करूंगा पहले।
इकोनॉमिक्स से कम क्वेश्चंस आते हैं तो मैं इकोनॉमिक्स को बाद में कर लूंगा जब टाइम बच जाएगा मेरे पास, है ना। तो मैं शुरुआत में इकोनॉमिक्स से स्टार्ट ही नहीं करूंगा, मैं हिस्ट्री से स्टार्ट कर लेता हूं, मैं ज्योग्राफी से स्टार्ट कर लेता हूं, मैं पॉलिटी से स्टार्ट कर लेता हूं, जो सबसे ज़्यादा पूछा जा रहा है। तो आपको चूज करना पड़ेगा कहाँ कहाँ से नंबर खींच सकते हैं। तो अगर आप मैक्सिमम नंबर 30 में से खींच लेते हो जनरल अवेयरनेस में और यहाँ पे 30 आउट ऑफ 30 का टारगेट करते हो, जो कि पॉसिबल है लाना, ऐसा नहीं पॉसिबल नहीं है, तो यहाँ 30 और मान लो यहाँ 25 भी ला देते हो, ला देते हो आप, तो पचपन परसेंट, पचपन नंबर आपके यहाँ से आ जाएंगे, जो कि एक अच्छा खासा स्कोर होगा, बेकार नहीं होगा 60 में से ही, है ना, और जो कि पॉसिबल है लाना। अब बचता है टेक्निकल वाला। टेक्निकल में आप तैयारी कर ही रहे हो, है ना, 140 नंबर की, ऐसा तो नहीं है कि हाँ सिविल के आप जो पढ़ रहे हो क्वेश्चंस, जो भी चैप्टर्स पढ़ते हो, चाहे वो स्टील हो चाहे वो आरसीसी हो, जो भी पढ़ रहे हो, बिल्डिंग मटेरियल पढ़ रहे हो, जो भी पढ़ रहे हो, वो सबका सेम है, है ना। बस क्वेश्चन ही जो डिफरेंट आएंगे। कुछ क्वेश्चन हो सकते हैं कि हाँ दूसरे एग्जाम के उठा के डाल दिया जाए यहाँ, तो वो भी आपका कंसर्न डिसिप्लिन है, तो मतलब ये वाला पोर्शन भी आपका क्लियर हो जाएगा। तो कुल मिला के पहली बात यह है कि आपको दोनों को एक साथ कवर करना होगा। साथ में अगर बिल्कुल भी तैयारी अभी तक नहीं स्टार्ट की तो एक मॉक टेस्ट देके देख लेना, क्योंकि कुछ तैयारी ना हमारी बैक एंड में भी रहती है, हमने कभी पढ़ा होगा, है ना, किसी दूसरे एग्जाम्स के लिए, तो वही तैयारी यहाँ पे काम आ जाएगी आपकी, ठीक है। तो मॉक टेस्ट आप एक बार ट्राई करके देख लो कि हाँ कितने नंबर मेरे आ रहे हैं एनएचपीसी में, अगर उसी के हिसाब से आप चीज़ों को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो ये गाइस था आपके लिए सेशन, जो कि मैंने सोचा कि एनएचपीसी की तैयारी कैसे करनी है वो थोड़ा सा बता देता हूँ मैं, है ना। तो 200 क्वेश्चंस आपके पूछे जा रहे हैं यहाँ से, ठीक है। लेकिन इसमें जो टाइम दिया रखा है वो आपको 3 आवर्स का दे रखा है, यानी कि 3 घंटे 180 मिनट्स, जो कि इनफ है, है ना। इनफ मतलब ज़्यादा ही है, क्योंकि सब सब के सब ऑब्जेक्टिव हैं, टिक करना है आपको, है ना। लेकिन थोड़ा ज़्यादा टाइम इस वजह से मिला क्योंकि क्वेश्चंस का लेवल ईजी टू मॉडरेट ना होकर मॉडरेट टू डिफिकल्ट रहने वाला है कुछ कुछ, ठीक है, ठीक है। तो इस तरीके से आप तैयारी कर सकते हो। अब इसमें आप कहोगे सर ये तो ठीक है, वाईटी से तो हम पढ़ेंगे, यूट्यूब से पढ़ेंगे, बट हमारे लिए स्ट्रीमलाइन जो आप कह रहे हो वो कैसे होगा? वो आप आ सकते हो क्लासेस में, पेड क्लासेस में आके आप जरूर जुड़ जुड़ सकते हो हमसे, और तैयारी को ऐसा कर सकते हो कि अगर ये फॉर्म आया है, जो कि आ ही रहा है ऑब्वियसली, तो आ, आया है तो मैं इसको भरूंगा और मैं निकालूंगा। ऐसा नहीं कि जस्ट मैं भर रहा हूँ, है ना, भीड़ नहीं बनना मेरे को, भीड़ का हिस्सा नहीं बनना, मेरे को निकालना है, फोड़ना है एग्जाम। तो एक बार तैयारी कर लो ढंग से, ये 4-5 महीने खींच दो बढ़िया से, कोई ना कोई एग्जाम जो अभी 4-5 नोटिफिकेशन आपके सामने लाइन अप है, कोई ना कोई 100% आपका निकल जाएगा। मैं तो कह रहा हूँ कि आपके लाइन से निकलेंगे, है ना। फिर आप चूज करोगे ऑफर लेटर में कि इसको चूज करूँ, चलो इसको छोड़ देता हूँ, इसको चूज कर लेता हूँ, इसको छोड़ देता हूँ, ऐसा करोगे आप। लेकिन उसके लिए तैयारी करनी होगी थोड़ी टॉप नॉच वाली, ठीक है। तो आप आ सकते हो क्लासेस में, आपको पता ही है तीनों के महापैक्स आपके पास है, और इन महापैक्स में ही आपको क्या होता है, सारी सारी क्लासेस मिल जाती है। तो एनएचपीसी वाला जो है आपका, ये क्लासेस भी इसी महापैक्स में इंक्लूडेड होगी ऑब्वियसली। तो चाहे आप सिविल के स्टूडेंट हो, चाहे वो मैकेनिकल के हो, चाहे वो इलेक्ट्रिकल के हो, तो वो आके ज्वाइन कर सकते हो। तरीका मैं बता देता हूँ कैसे ज्वाइन करना है, बड़ा सिंपल सा है।
आप आओगे यहाँ पे गूगल पे सर्च करोगे अड्डा 247, आपको सर्च करना है वेबसाइट पे। जैसे आप क्लिक करते हो अड्डा 247 की वेबसाइट इस तरीके से ओपन हो जाती है। ऑल कोर्सेज में जाके जाइए, जैसे आप JE एंड AE वाले सेक्शन पे जाते हो जो कि आपका सेक्शन है, है ना, सिविल इंजीनियरिंग, मैकेनिकल वाला ये रहा, इलेक्ट्रिकल वाला ये रहा। तो जो भी आप जिस भी ब्रांच के स्टूडेंट हो, चाहे इलेक्ट्रिकल के हो, मैकेनिकल के हो, सिविल के हो, एक करके मैं दिखा रहा हूँ। सिविल वाले पे इंजीनियरिंग महापैक पे जैसे जाओगे, इसमें वो आपका एनएचपीसी वाला एग्जाम इंक्लूडेड है। इस पर आपने क्लिक किया, बट यहाँ पे तो बहुत हाई रेट है गाइस, है ना, इसको कम करना कर लेते हैं क्योंकि इतने पैसे में तो नहीं हम खरीद सकते, सही बात है। यहाँ कोड होगा वाई पाँच सौ सोलह, जिससे कि आप यहाँ पे डिस्काउंट ले लेगो। क्लिक करोगे, कूपन कोड आपने लगाया, कूपन कोड का डिस्काउंट मिल जाता है। तो जैसे ही आपने यहाँ पे कूपन कोड लगाया, ग्यारह हज़ार का डिस्काउंट मिल गया। थ्री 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 फोर में आप इनरोल कर जाओगे। तो तीन हज़ार में आप सारे के सारे एग्जाम जितने भी आप भर रहे हो वो सारे के सारे इसमें मिल जाएंगे। एनएचपीसी ऑटोमेटिकली इसमें आ जाएगा, साथ में टेस्ट सीरीज भी इसमें मिल जाएगी, जो कि मैं कह रहा हूँ आपको टेस्ट सीरीज लगाने को, है ना। तो क्यों ना मैं ये लूँ, फ़ायदा तो इसमें है मेरा, तो फ़ायदा जिसमें है उस तरफ बढ़ना चाहिए और अपनी तैयारी को स्ट्रीमलाइन करके इसी साल एग्जाम फोड़ देना है। आगे के इंतजार नहीं करना है मेरे को चौबीस पच्चीस में क्या होने वाला है। अभी 2023 में एग्जाम फोड़ना है और इसी साल जॉब लेनी है, तो वो जॉब ले सकते हो आप तैयारी करके, हमारे साथ हेल्प करके। कोशिश करेंगे हम आपकी तैयारी में थोड़ी बहुत हेल्प कर पाएँ, है ना। और thank you so much for watching this video. इसी तरह जुड़ते रहो हमारे साथ और सेशन को शेयर करते रहो। Thank you so much guys.